दोस्तो बी टाउन के रियूमर्ट कपल केट्रीना कैफ और विकी कॉशल सबसे जादा पसंद किये जाने वाली जोडियों में से एक है यहीं वज़ा है कि फैंस उने विकेट बुलाते हैं हला कि केट्रीना और विकी कॉशल ने अपने रिष्टे को प्राइवेट रखना पसंद किया इसके साथ ही उनोंने अभी तक अपने रिष्टे को कंफर्म नहीं किया है और ऐसे में खबरे आरही हैं कि सास से लेकर 9 दिसंबर के बीच में केट्रीना कैफ और विकी कोशल शादी करने वाले हैं वो भी राजिस्थान में लेकिन इस बीच इन दोनों के रश्टे को एक आक्टर ने कर दिया है कन्फर्म हम बात कर रहे हैं आईशमान खुराना के बारे में जिन्होंने इशारों में दोनों के रिष्टे को कनफर्म कर दिया है दोस्तो खबरे आ रहे हैं कि केट्रिना कैफ और विकी कॉस्चल जल्द शादी के बंदन में बने जा रहे हैं वो भी राजस्तान में हलाकि अभी तब कोई ओफिशल अनाउंस्मेंट नहीं किया है इस प्यारे से कपल ने लेकिन अंदर की रिपोर्ट्स की माने तो शादी की तैयारिया पूरी हो चुकी है और बहुत जल्द विकी कॉशल की दुलहनिया बनने वाली है केटरिना कैफ एक लेटेस इंटर्वियू की बात करें तो जब आयुश्मन खुराना से यह बताने के लिए कहा गया कि वो केटरिना कैफ को किस तरीकी की डेट पलने चाहेंगे तो उनोंने इसका जवाब देते हुए बताया कि वो केटरिना के लायक नहीं है क्यूंकि वो अच्छा डान्स करती है लेकिन विकी कौशल संग उनका बॉंड अच्छा बैठेगा अक्टर ने कहा कि सुनो मैं उनकी तरह डान्स नहीं कर सकता मैं केटरीना कैफ को नहीं जानता यार लेकिन हाँ विकी कौशल एक पंजाबी है उनका connection सही बैठेगा इससे पहले आक्टर रनिल कपूर के बेटे हर्श वर्धन कपूर ने केट्रिन और विकी के रिष्टे को confirm किया था अपने एक इंटर्वियू में हर्श वर्धन ने कहा था कि विकी और केट्रिना एक साथ है ये सच है इसके बाद उन्होंने तुरंट कहा था क्या मुझे ये कहने में परिषानी होगी मुझे नहीं पता मुझे लगता है कि वो इसके बारे में काफी खुले हैं आपको बता दे कि आईश्मान खुराना का ये स्टेट्मेंट काफी वारल हो रहा है क्योंकि उन्होंने इशारे इशारे में विकी कॉशल और केट्रीना के रिश्टे को कन्फर्म कर दिया है। इसके साथ ही जस तरीके से विकी कॉशल और केटरीना की शादी की खबरे सामने आ रही हैं उसके बाद बहुत जल्द सब तारीक को आपको केटरीना के विकी कॉशल की दुलहनिया बने हुए जरूर नजर आने वाली है